Hey, what's up guys, Anuj here and welcome to the DSA-one course. और आज की वीडियो में हम PriorityQueue के ऊपर अगेन कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। आज का क्वेश्चन थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये आपका काफी बार कंपनी से पूछा चुका है, मेरे से ऑलरेडी अमेजॉन के इंटरव्यू के अंदर पूछा गया था अभी अभी, और इससे पहले भी जब मैं ऑन कैंपस प्लेसमेंट में था तो वहाँ पे इंटर्नशिप के दौरान भी एक कोडिंग राउंड के अंदर सेम क्वेश्चन आया था। वहाँ पर बस ropes नहीं थी, कुछ और क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या बेसिकली समझ लेते हैं पहले। Connect n ropes with minimum cost. आपको कुछ ropes दे रखी हैं जिनकी कुछ कुछ लेंथ आपको दे रखी है, ठीक है। तो ये आप सपोज करो ये ropes हैं जिनकी आपको लेंथ दे रखी है हर एक रोप की, और आपको इनको कनेक्ट करना है। इनको कनेक्ट करने के बाद एक रोप बनानी है। आपको कंस्ट्रेंट दे रखा है कि जब भी आप दो ropes को कनेक्ट करते हो ना तो एक कॉस्ट निकल के आती है। दो ropes को कनेक्ट करने की कॉस्ट आती है, और कॉस्ट क्या होती है वो इनकी लेंथ के सम के इक्वल आती है, ठीक है। आपको इस तरीके से इन सभी ropes को कनेक्ट करके एक सिंगल रोप बनानी है, सो that आपकी जो कॉस्ट है कनेक्ट करने की वो minimum आए। क्वेश्चन समझ में आया? बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, सपोज करो आप कोई भी दो ropes को लेते हो, एट और सिक्स, सपोज करो इन दोनों ropes को लिया, तो इन दोनों को ropes को जब आप कनेक्ट करोगे तो एक रोप बन जाएगी जिसकी लेंथ होगी फोर्टीन, और इन दोनों को कनेक्ट करने के बाद जो कॉस्ट आएगी वो भी आएगी फोर्टीन के इक्वल। उसके बाद फोर्टीन के अंदर आप सपोज करो इस वाली रोप को लेते हो, इसको फोर्टीन वाली रोप के अंदर कनेक्ट करते हो तो एक रोप बन जाएगी which is sixteen, और इन दोनों को कनेक्ट करने पर जो कॉस्ट आएगी वो आएगी सिक्सटीन। तो इस तरीके से आप सभी ropes को लोगे, दो ropes को एक बार लोगे, कनेक्ट करोगे, एक रोप बन जाएगी, फिर अब बची हुई रोप को लोगे, उस वाली रोप के अंदर कनेक्ट करने का ट्राई करोगे। इस तरीके से आपको एक सोल्यूशन ऐसा फाइंड करना है कि आप कनेक्ट करते चलोगे और कॉस्ट जो है वो आपकी minimum आए। इस तरीके से आपको इनको कनेक्ट करना है। तो जरा सोचो किस तरीके से इसे करोगे, एक ब्रूट फोर्स सोल्यूशन सोचने का ट्राई करो कि किस तरीके से ये क्वेश्चन हो सकता है। उसके बाद हम देखेंगे कैसे PriorityQueue की हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप लोगों ने सोचा होगा तो बहुत ही बढ़िया, अगर आप लोग नहीं सोच पाए तो भी टेंशन मत लो, हम एक बहुत ही बिगिनर तरीके से चलने वाले हैं इसके अंदर, देखते हैं क्या अप्रोच रहने वाली है हमारी। तो हमारे पास कुछ ropes दे रखे हैं, राइट, हमें इन ropes को कनेक्ट करना है। तो एक सोल्यूशन, एक तरीका जो हमारे दिमाग में आ रहा है वो क्या हो सकता है, ये कि पहली दो रोप को लेते हैं और इन दोनों को कनेक्ट करके एक सिंगल रोप बना लेते हैं, और उसके बाद जो रोप बनेगी उसको अगली वाली रोप के अंदर कनेक्ट करने का ट्राई करेंगे, फिर जो रोप बनेगी उसको अगली रोप में कनेक्ट करने का ट्राई करेंगे। इस तरीके से चलते हैं। लेकिन क्या यहाँ से आपका minimum सोल्यूशन आएगा, क्या यहाँ से minimum cost आएगी आपकी? तो आप लोगों को दिख रहा होगा इतना आसान तो नहीं है, यहाँ से minimum cost आने भी नहीं वाली है आपकी। आप लोगों को एक चीज़ समझ में आ रही होगी यहाँ पर कि जो बड़ी वाली रोप है, जो सबसे बड़ी वाली रोप है, जैसे यहाँ पर ये बड़ी वाली रोप है नाइन, इस वाली रोप को अगर आप बार बार ऐड करते चलोगे तो आपका आंसर बहुत ज़्यादा आ जाएगा। हम चाहते हैं कि जो सबसे बड़ी वाली रोप है ना वो सबसे कम बार ऐड की जाए। एक बार ऐसा करते हैं, जो मैंने आपको अभी भी आंसर बताया ना उससे निकालने का ट्राई करते हैं कि यहाँ पर कितना आंसर उससे आपका टोटल कॉस्ट आने वाली है। तो पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों ropes को लेते हैं टू और फाइव को, और इन दोनों को ऐड करके एक नई रोप बना लेते हैं। तो जब आप टू और फाइव को ऐड करोगे तो आपकी टू और फाइव तो चली जाएंगी और एक नई रोप बन जाएगी which is of length seven. और आपकी कॉस्ट भी हम निकालते चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक कॉस्ट बना लेते हैं और कॉस्ट के अंदर आपका अभी सेवन ऐड हो जाएगा। अब आपके पास एक सेवन वाली रोप है और एक फोर लेंथ की रोप है, इन दोनों को भी ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा आपका seven plus four which is eleven, और इलेवन और ये भी आपका कॉस्ट के अंदर ऐड हो जाएगा। अब आपके पास एक इलेवंथ लेंथ की रोप है और एक एट लेंथ की रोप है, इसके अंदर कनेक्ट करते हैं तो इलेवन प्लस एट इलेवन प्लस एट ये कितना आएगा आपका नाइनटीन, फिर आपका कॉस्ट के अंदर 19 भी ऐड हो जाएगा। उसके बाद आप 19 के अंदर 6 को ऐड करोगे, ये आएगा आपका 25, आप कॉस्ट के अंदर 25 को भी ऐड कर दोगे। फिर आप 25 के अंदर 9 को ऐड करोगे, यहाँ से आएगा आपका 34, फिर आप 34 को भी अपनी टोटल कॉस्ट के अंदर ऐड कर दोगे। इस तरीके से आप निकालते चलोगे। उसके बाद आपकी फाइनल जो कॉस्ट आएगी वो क्या आएगी, इसका पूरे का सम, और ये कितना आने वाला आपका, ये आएगा आपका 18 प्लस 19 विच इज, तो यहाँ से हमारी कॉस्ट आ रही है 96। लेकिन क्या ये आपकी minimum cost है? तो आपको दिख रहा होगा ये minimum cost नहीं है, इससे भी कम कॉस्ट के अंदर हम इसे, अ, कंबाइन करके एक नई रोप बना सकते हैं। और वो कैसे बनाएंगे, जरा ऐसा करते हैं, इस बार छोटी छोटी ropes को लेकर आगे बढ़ते हैं, बड़ी वाली ropes को बाद में लेकर आएंगे पिक्चर के अंदर। तो मैं क्या कह रहा हूँ, एक अलग सोल्यूशन निकालने का ट्राई करते हैं, लेकिन इस बार छोटी छोटी ropes को पहले पकड़ेंगे। तो यहाँ पर सबसे छोटी ropes कौन कौन सी है, टू एंड फोर लेंथ की रोप सबसे छोटी है, तो इन दोनों को लेके आते हैं। तो आपका जो टोटल एरे बचेगा उसके बाद बचेगा फाइव, टू और फोर तो चली जाएंगी, और टू और फोर को ऐड करने के बाद आपकी बचेगी सिक्स, है ना, सिक्स को ले आएंगे। उसके बाद एट, सिक्स एंड नाइन ये ropes बचेंगी आपकी। और आपकी यहाँ पे कॉस्ट निकालते चलते हैं हम। तो हमने टू और फोर को ऐड किया था तो हमारी कॉस्ट आई थी सिक्स, राइट, ये सिक्स वाली जो रोप है। और अब, अब जो दो छोटी ropes हैं इनके अंदर से उनको चूज करते हैं, तो फाइव और सिक्स हमारी छोटी ropes हैं, इन दोनों को चूज कर लेते हैं। तो अब हमारे पास बचेगी इलेवन और फिर बचे हुए सारे सारे एट सिक्स नाइन, और अब हमारी कॉस्ट आ रही है सिक्स प्लस इलेवन। अब अगेन इसमें से दो छोटी ropes को लेकर आते हैं, जो सबसे छोटी लेंथ की ropes हैं वो कौन कौन सी हैं, तो वो है आपकी सिक्स और एट। इन दोनों को ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा आपका फोर्टीन और नाइन, यहाँ पे कॉस्ट के अंदर आपका फोर्टीन भी ऐड हो जाएगा। अब इस एरे के अंदर सबसे छोटी ropes कौन कौन सी है, तो वो है आपकी इलेवन और नाइन, तो वो जाएंगे आपकी सम करेंगे तो इलेवन और नाइन का हो जाएगा ट्वेंटी, और बची हुई रोप है आपकी फोर्टीन, तो ट्वेंटी भी ऐड हो जाएगा आपका यहाँ पे। और उसके बाद, अ, यही दो रोप बची हैं, तो इन दोनों रोप को भी ले लेते हैं और आपका सम आएगा थर्टी फोर। और यहाँ पर भी आपकी थर्टी फोर ही आ रही थी फाइनली, तो फाइनली तो थर्टी फोर ही आने वाली है, लेकिन कॉस्ट हम देखते हैं किसमें कम आ रही है। और अब यहाँ पे आप थर्टी फोर भी ऐड कर दोगे। अब इस पूरे को ऐड करके देखते हैं क्या कॉस्ट आ रही है हमारी, तो हमारी कॉस्ट आएगी सेवनटीन, ये आपका आएगा एट्टी फाइव। तो ये कॉस्ट हम कह सकते हैं कि ये minimum cost है। और ये किस तरीके से आई, जब हम दो छोटी छोटी ropes को लेते जा रहे हैं। अगर आप लोगों को इसका प्रूफ देखना है तो जरा प्रूफ भी समझ लेते हैं किस तरीके से मैं कह रहा हूं। सपोज करो तीन ropes हैं आपके पास, ए बी एंड सी, ये तीन ropes हैं और इनके बीच में रिलेशन है कि A is greater than B and B is greater than C, इस तरीके से इनके बीच में रिलेशन है। तो सबसे बड़ी रोप है ए और सबसे छोटी रोप है सी। अब ऐसा करते हैं, दो बड़ी बड़ी ropes को पहले लेते हैं और उनको ऐड कर देते हैं और एक बड़ी रोप बना लेते हैं। तो ए और बी वाली रोप सबसे बड़ी है यहाँ पर, तो इन दोनों ropes को लेते हैं और इन दोनों को ऐड करके एक नई रोप बनाते हैं। तो उस रोप की लेंथ होगी ए प्लस बी और कॉस्ट जो सी वन कॉस्ट होगी वो होगी अभी फिलहाल ए प्लस बी, राइट, क्योंकि इन दोनों ropes को ऐड करने पर जो लेंथ आएगी वही हमारी कॉस्ट के बराबर भी होती है। अब हमारे पास एक रोप है ए प्लस बी लेंथ की और एक रोप है सी लेंथ की, इन दोनों को भी ऐड करके एक नई रोप बनाते हैं। तो इन दोनों को ऐड करके नई रोप बनाएंगे तो क्या होगा, A plus B plus C length की एक दूसरी रोप बन जाएगी। और अब हमारी कॉस्ट के अंदर क्या ऐड होगा, तो यहाँ से हमारी सी वन जो होगी वो आएगी two A plus two B plus C. तो इस तरीके से हमारी ये आ रही है सी वन। अब जरा सी टू निकालते हैं। सी टू के अंदर हम क्या करेंगे, दो छोटी ropes को लेंगे और उनको कनेक्ट करने का ट्राई करेंगे। तो जब दो छोटी ropes को कनेक्ट करेंगे तो हमारी लेंथ आएगी बी प्लस सी और जो हमारी कॉस्ट होगी सी टू वो होगी फिलहाल बी प्लस सी।
अब बी प्लस सी वाली लेंथ के अंदर ए वाली लेंथ को भी ऐड करते हैं तो हमारी कॉस्ट क्या आएगी, वो आएगी हमारी A plus B plus C, और हमारी टोटल कॉस्ट क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी B plus C plus A plus B plus C. और सी टू क्या निकल के आएगा यहाँ से, सी टू आएगा A plus two B plus two C. अब जरा सी वन और सी टू कंपेयर करने का ट्राई करते हैं कि सी वन और सी टू में बड़ा कौन सा है। तो आप देखोगे सी वन और सी टू कंपेयर करेंगे हम, तो यहाँ पर है two A plus two B plus C, यहाँ पर है A plus two B plus two C, तो टू बी टू बी दोनों में कॉमन है। यहाँ पर टू ए है, यहाँ पर सिर्फ एक ए है। तो सी वन और सी टू को जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें दिखेगा कि C one is greater than C two, क्योंकि ए जो है वो सी से बड़ा है। तो आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे हमने सिंपली प्रूफ भी कर लिया कि जब आप दो बड़ी बड़ी ropes को लेकर पहले कनेक्ट करोगे तो आपकी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा आने वाली है। तो यही इसका सोल्यूशन रहने वाला आप लोगों को दिख भी गया होगा, वो क्या कि सबसे पहले ropes को लो और दो जो छोटी ropes हैं उन दोनों को ऐड करके एक नई रोप बना लो, और ये प्रोसेस आप रिपीट करते रहो। हमेशा दो सबसे छोटी रोप लो, अभी करंटली जो दो सबसे छोटी रोप हैं उन दोनों को सम करो और आप अपनी कॉस्ट में ऐड करते चलो। इस तरीके से आप चलोगे तो आपकी minimum cost आने वाली है। अच्छा, कुछ लोग बोलेंगे कि यहाँ पर ऐसा करते हैं, एरे को सॉर्ट कर लेते हैं और उसके बाद दो सबसे छोटी रोप को लेते हैं, उनको ऐड करके फिर अगली वाली रोप को उठा लेंगे सॉर्टेड एरे में से। तो इस तरीके से काम नहीं चलेगा आपका। आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर आपके पास फाइव सिक्स एट सिक्स नाइन थी, जब आपने इनके अंदर से दो छोटी ropes को लिया, फाइव और सिक्स को लिया, तो आपका बनता है इलेवन। अब आप इलेवन को एट के साथ, इलेवन को सिक्स के साथ नहीं करोगे चूज, क्योंकि आपको पता है दो छोटी ropes जो हैं वो सिक्स और एट हैं। तो इस तरीके से आप देख रहे हो यहाँ पे अगर आप सॉर्टेड एरे लेके भी चल रहे हो तो सॉर्टेड एरे से आपका काम नहीं चलने वाला। यहाँ पर हम यूज कर रहे होंगे PriorityQueue को, PriorityQueue को भी यूज करेंगे और साथ में एक minimum heap को यूज करेंगे। बेसिकली minimum heap क्या करेगा, हमें सबसे दो छोटे जो नंबर है वो ला के देगा, उन दोनों को हम ऐड करेंगे और वापस जो सोल्यूशन आएगा उसको minheap के अंदर वापस डाल देंगे। ठीक है, इस तरीके से हम कॉस्ट निकालते चलेंगे और इस तरीके से हमारे पास फाइनली minimum cost आने वाली है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जरा मैं एक बार कोड कर देता हूँ और उसके बाद ड्राई रन करेंगे तो आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सेम चीज मैंने यहाँ पर कोड भी कर दिया और बहुत ही सिंपल सा आप लोगों को कोड दिख रहा होगा, ज्यादा कुछ नहीं किया। एक PriorityQueue बनाई है सबसे पहले तो, और इस PriorityQueue के अंदर सारे सारे एलिमेंट्स को हमने ऐड कर दिया है। तो एक फॉर लूप चलाया और जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे सारे PriorityQueue के अंदर आ चुके हैं। अब अब एक आंसर नाम का वेरिएबल बनाया और तब तक लूप चलाया जब तक PriorityQueue के अंदर एटलीस्ट दो एलिमेंट नहीं है। ठीक है, तब तक हम इसके अंदर चलते जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं, सबसे पहले पहला नंबर निकाल रहे हैं और दूसरा नंबर निकाल रहे हैं। पी क्यू डॉट पोल करके हमने पहला नंबर निकाला, देन हमने सेकंड नंबर निकाला। अब हम कह सकते हैं कि जो फर्स्ट और सेकंड नंबर यहाँ से निकलेंगे वो दो सबसे छोटे नंबर होंगे इस एरे के अंदर, क्योंकि PriorityQueue है, यहाँ पर एक minheap बन रहा है, बाय डिफॉल्ट आपका minheap बन रहा होता है और minheap के अंदर जो सबसे ऊपर नंबर होता है वो सबसे छोटा नंबर होता है। तो अगर आपका शुरुआत में ये नंबर था तो और PriorityQueue इसकी कुछ ऐसे बनेगी कि two four five six eight nine इस तरीके से कुछ बनेगी। जब हमने सबसे पहले इसके अंदर से पॉल पॉल किया तो हमारा ये वाला नंबर निकल जाएगा, उसके बाद ये हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर, उसके बाद जो नंबर निकलेगा वो होगा आपका फोर, जो नेक्स्ट इसके अंदर सबसे छोटा नंबर रहने वाला वो है आपका फोर। हमने इन दोनों को लिया और इन दोनों को हमने ऐड कर दिया, सब निकाल लिया फर्स्ट प्लस सेकंड करके। अब हमारा टू प्लस फोर आ गया सिक्स, हमने आंसर के अंदर डाल दिया सिक्स, हमारे आंसर के अंदर सिक्स ऐड हो चुका है। और फिर वापस हमने सिक्स को इसके अंदर डाल दिया, तो जब हम वापस इसके अंदर सिक्स डाल देंगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा कि टू और फोर तो इसमें से हट जाएगा, बचेगा इसके अंदर फाइव सिक्स और दूसरा वाला सिक्स, then eight and then nine. एक नंबर कम हो चुका है क्योंकि आपकी रोप धीरे धीरे करके पूरी बनते जा रही है और एक एक करके आपकी नंबर कम होते आएंगे। अब अगेन इसमें से दो छोटे नंबर निकालोगे तो सबसे पहले फाइव निकलेगा, देन अगला सिक्स निकलेगा, और इस तरीके से आप आगे बढ़ते रहोगे तो फाइनली आपका जो आंसर आएगा वो एक minimum cost वाला आंसर आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर आप priority queue या फिर minimum heap की प्रॉपर्टी यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो। तो ये आप लोगों को सोल्यूशन समझ में आ गया होगा। जरा इसकी देखते हैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या निकल के आने वाली है। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं। तो priority queue के अंदर सबसे पहले तो आप एक एक करके नंबर डाल रहे हो, तो यहाँ पर तो एन लॉग एन ये ऑलरेडी हो गया, तो एन लॉग एन हो गया ये। और उसके बाद आप क्या कर रहे हो, वाइल priority queue का साइज is greater than one, आप ना एन टाइम एक एक करके आप नंबर कम करते आ रहे हो और एन टाइम ना आप लॉग एन ऑपरेशन कर रहे हो। ये भी लॉग एन ऑपरेशन है, ये भी लॉग एन ऑपरेशन है और ये वाला भी लॉग एन ऑपरेशन है। तो आप basically three multiply by N time log n operation कर रहे हो। तो जितनी बार भी कर रहे हो आप एन लॉग एन प्लस जितनी बार भी एन लॉग एन कर रहे हो वो फाइनली आपका big O of N log N ही बन जाएगा। तो आपकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है वो big O of N log N आ रही है और आप big O of N log N के अंदर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हो। तो काफी ऑप्टिमाइज तरीके से आप सॉल्व कर पा रहे हो इस क्वेश्चन को, और यही फायदा होता है आपका minimum heap की प्रॉपर्टी को यूज करने का। तो I hope आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया हो। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफी कंपनीज में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर जहां पर हम कुछ और priority queue के क्वेश्चन कर रहे होंगे। मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट में, चलते हैं, बाय बाय।